लो आ एक बार फिर से स्वागत है आपका लडिन दा बेसिक चैनल पे आज हम लोग यहां पे डिसकस करेंगे अक्सटूजन प्रोसेस के बारे में और एक्साइड प्रोसेस में जो भी टाइप से उनके बारे में तो यह सारा हम लोग discuss करने वाले हैं कि डाइकट extrusion and blues क्या होता है इसके लावाँ impact extrusion क्या होता है और lateral extrusion क्या होता है यह सारे process के type हम डिसक्स करेंगे तो चलिए video start करते हैं और सबसे पहले देखते हैं extrusion क्या होता है तो extrusion is a bulk forming process टर्म सियानरी का वाल्उमäre आज तर्ब और आज फिरी को किले मैटीरीयल को आज पराम करते हैं एक डिजएडर स्यपस है- जिसमें कि ब्रोप material को force क्या जाता है या compress क्या जाता है force कैसा अप्लाई होगा compressive force अप्लाई होगा और स्तरह से compress क्या जाता है कि material का flow जो हो वह एक particular opening होगी उस opening से material flow करके हमारा बाहर आएगा और वह जो opening होगी ओपनिंग का जो भी shape होगा अगर राउंड शन से बाहर सकते हैं इससे बनने वाले जो양शन सब्सक्रत है वो हो सकता है इस तरह के कई सारे कई बार हम लोग एक ही राड एक्स्टूड कर लेते हैं जिस पर गी तरह टीफ कटे होते हैं और उसे चोटे जोटे गियर्स भी बना लेते हैं जिनका यूस्की ट्वाइज होगेरे में किया जाता है तो यह है एक्स्टूजन प्रोसेस का एक basic idea अब हम लोग देखते हैं types of extrusion में तो types of extrusion में देखे direct extrusion जिसको कि हम forward extrusion भी गोलते हैं दूसरा है indirect extrusion जिसे हम backward extrusion भी गोलते हैं third one is hydrostatic extrusion fourth one is impact extrusion इसके लामा भी extrusion हो सकता है जैसे आप सुनेंगे lateral extrusion या फिर अगर temperature के basis बात करें तो hot extrusion cold extrusion यह सारे भी extrusion के type है तो mainly यह चार हैं जिनको हम यहाँ पर discuss करने वाले हैं तो direct extrusion में direct extrusion में direct से मतलब यह है direct या forward से मतलब यह है कि force की direction और material के flow की direction दोनों ही एक ही direction में होंगी ठीक है इस figure में आप ध्यान से देखिए इस figure में देखने पर आप देखेंगे कि यहां पर यह pressing stem जो लिखा हुआ है यह pressing stem इसको हम बोलते है प्लंजर यह रैम भी बोलते हैं pressing stem को इसके लावा है यहां पर देखिए dummy block लिखा हुआ है जो कि show कर रहा है यह दूसरा उसी same color का दिखा रहा है यहां पर जो dummy block है यह क्या है रैम के आगे रैम से कम diameter का एक block है क्यों रैम से कम diameter का यह मैं भी explain करता हूँ green color का है जो material है यह आपका billet है या फिर work material इसको कह लिजे इसे हम billet बोलते हैं बाहर यहां red color का यह जो दिख रहा है आपको यहां पर लिखा हुए dye है ठीक है red color की dye के आगे यह लिखा हुए dye backer है dye क्या होता है dye जिस shape का आपको जिस cross section का आपको चाहिए होता है work product वो cross section dye पे हमारा बना हुआ होता है तो इस तरह से यह dye हो गया dye backer का यूज़ करते हैं क्योंकि हम highly high compressive forces का यहां पर यूज़ करेंगे तो dye कहीं उस force बाहर ना जाया तो इसके लिए dye backer का यूज़ किया जाता है ठीक है यह green color का जो material है यह हमारा यहां पर दिखा रहा है material work piece है जिसे हम billet भी बोलते हैं तो य इस एक container में जो कि purple color से दिखा हुआ यह container दिखा हुआ यह container दिखा हुआ यह container है यह container में और यहां पर container के बाद नीचे gray color का यह lining दिख रहा है इसको container liner कहते हैं यह एक high register material का बना होगा यह liner इस तरह से बना होगा कि इस पर जो coefficient of friction हो वो थोड़ा कम हो ठीक है और hard material का होगा hard इसलिए क्योंकि इसमें flow होना है material का पुरा flow होना है जिसकी वजह से इस पर high wear हो सकता है तो इसलिए container liner बना दिया जाता है देखिए diet container का use container की जो inner wall है उसको safe करने के लिए हम यह container liner बनाते हैं या प्रोवाइट करते हैं इस पर container में अब क्या करना है आपको material जो billet है जो भी raw material है उसको हम press करेंगे plunger से अच्छा जो भी material अगर आप hot extrusion का use करें तभी यहां पर करते हैं क्योंकि hot जब material होता है तो इस पर oxide layer हो जाती है जिससे हम scaling भी कहते हैं वह oxide layer container liner और वर्क पीस के बीच का जो coefficient of friction है उसको बढ़ा देता है जिसके और ज्यादा मतलब काफी ज्यादा फोर्स अप्लाई करना पड़ता है जो की बेफिजूल होता एक तरह से एक्स्टा एफ़र्ट होता है एक तरह से तो हमें वह अवाइड करने के लिए हम क्या करते हैं डामी ब्लॉक को लगा देते हैं होट एक्स्टुजन प्रोसेस मतलब अगर डिक्रिसलाइजेशन टंप्रेचर से ऊपर और आपका मेल्टिंग पॉइंट से नीचे टंप्रेच तो इस वजए से हम लोग इस डामी ब्लॉक का यूज नहीं करते हैं जैसे कोल्ड एक्स्टुजन कररें होंगे अगर आप यानि की रिक्रिसलाइजेशन टंप्रेचर से नीचे और रूम टंप्रेचर से उपर के टंप्रेचर पे तब आपको इस डामी ब्लॉक की जुरत न तो इस तरह से आप यहां पे एक रॉड देख रहे हैं जो की बाहर आ रही है जो भी लेंथ आपको चाहिए उसको आप पे कट कर लीजिए उसके फर्दर आप फिर से फोर्स लगाएंगे और फर्दर आपका प्रोड़क्ट आएगा तो यह है आपका डायक्ट एक्सटुजन अब आगे बढ़ते हैं देखते हैं इंडायक्ट एक्सटुजन यह मैंने आपको आपको यह एक्स और वाइप प्लेन से कट करके वर्टिकली कट करके आपको शो किया हुआ है यहां पर मैंने आप क्रॉस सेक्शन जो दिखाया है वो देखिए आप अंदर के साइड आप द दिख रहा है यहां डाई है आपका यहांपए ब्लु कलर का है बिलेट मतलब वर्क मेटीरियल पीछे सीलिंग प्लेट लगाए हुआ जिअहां पर से में एक स्ट्टेनर तो रैम से जब आप force लगाएंगे अपलाई करेंगे तो die के थू होते हुए ये billet का material इस तरह से बाहर के साइड में आएंगे तो force application की direction आपका ये है लेकिन material का flow जो है जो आपका product आएगा वो opposite direction में आएगा चुकि ये दोनों की direction opposite है इसलिए इसको in diet extrusion या backward extrusion भी कहते हैं diet extrusion और in diet extrusion में difference क्या है देखे diet extrusion में आप क्या कर रहे थे जब आप यहाँ पे plunger से plunger या आप इससे प्रेस कर रहे थे रैम से work material को प्रेस कर रहे थे तो work material और container दोनों diet contact में थे जिसके वजह से friction ज्यादा हो रहा था क्योंकि पूरा पूरा का पूरा बिलेट जो है यह move कर रहा था ट्रैवल कर रहा था आगे के साइड में तो traveling की वजह से क्या है पूरा container और बिलेट यह जो यहाँ पर contact आएगा इंटरफेस पर जो भी contact आएगा इस इंटरफेस पर क्या हो जाएगा मतलब work material और container के इंटरफेस से friction काफी जादा है क्योंकि रिलेटिव मोशन हो रहा है लेकिन इंडारेक्ट इंडारेक्ट एक्स्ट्यूजन के केस में क्या है यह यह इंटरफेस आप अगर देख पा रहे हैं यह इंटरफेस कंटेनर और इतना portion जहोगा यह यहां पे flow हो रहा है इस चगे पर कोई flow नहीं हो रहा है कोई relative motion नहीं हो रहा है इस वजदे इसके friction जो है बिल्कुल नहीं होता है समझ लिजे उसलिए ग्सक्रीशन को मोफ प्रिक्शन को मिलोग प्रिफर करते हैं तो यह इसका advantage है indirect extrusion का आगे बढ़ते हैं यह है hydrostatic extrusion इसमें क्या होता है कि billet का जो diameter होता है वो container के diameter से कम होता है ठीक है देखिए यहाँ पर यह container हो गया और यह आपका बिलेट वाला portion हो गया ठीक है इसका diameter container का diameter पूरा यह इतना है और बिलेट का diameter सिर्फ इतना है ठीक है तो इस तरह से आप देख पा रहे हैं यहाँ पे कि बिलेट और container का diameter में काफी difference है तो जो container बिलेट और container के बीच का जो खाली space हुआ वहाँ पे fluid भरा होता है fluid भरा होता है और यह fluid इस तरह का होता है कि यह high pressure को bear करने आला fluid है ठीक है और high pressure पे होगा यह और यह cover करके रखेगा आपके बिलेट को इससे फायदा क्या होगा कि जब आप रैम से आप force apply करोगे तो यह force किस पे जाएगा fluid पे जाएगा किस पे जाएगा रैम से force जाएगा fluid पे कुछ ऐसे material जो brittle type के होते हैं उनका extrusion आप इस process के द्वारा कर सकते हैं क्योंकि diet contact में रैम नहीं है diet contact में billet और container नहीं है ठीक है रैम किसके contact में है fluid के contact में और जब भी हम fluid पे किसी तरह का force यानि compressive force जब किसी static fluid पे हम लगाते हैं तो यहाँ पे पास कर लोग के according force जो है हर direction में equal लगता है equally distribute हो जाता है और जो भी surface है उस पे कैसे लगता है perpendicularly लगता है तो यहाँ पर पास कर लोग आएगा वर्क में और रैम के थ्रू रैम के थ्रू फोर्स compressive force transfer होगा fluid में fluid के थ्रू फ्लूड के थ्रू फ्लूड चुकि पूरे three dimension में cover किये हुए है बिलेट को तो तीनों डारेक्शन से आपका compressive force लगेगा जो कि ट्राइक्जिल compressive stress की तरफ वर्क करेगा ठीक है और इस force की वज़े से आपका move करना बिलेट शुरू करेगा तो यहाँ पे भी देखिए आप friction जो है ना के बराबर है बहुत कम friction है यहाँ पे fluid और कंटेनर के बीच में जो friction होगा वाई friction है तो यहाँ पे भी diet extrusion के comparison में यहाँ पे आपका friction बहुत काम है ठीक है तो आपको समझ आ गया होगा आगे बढ़ते हैं impact extrusion नाम से ही समझ में आ रहा है impact का मतलब है कोई ऐसा load लगाएंगे जो कि एक certain height से आएगा तो यहाँ पे क्या है यह देखे डाई बनी हुई है डाई में ग्रीन कलर का जो work material रखा हुआ है जिसे हम ब्लैंक बोल रहे हैं और उपर यह जो plunger हमारा आ रहे है इसको punch बोल लिजे आप और यहाँ पे देखे इस टिपर plates है जब यह प्लंजर नीचे आएगा और काफी height से आएगा कुछ particular force से कुछ particular speed से आएगा तो यह जाके और इस वर material को blank को hit करेगा तो इसका जो diameter है यह जो आराय प्लंजर या रैम या पंच जो भी इसका जो diameter है यह diameter इस डाई में जो material जितने material जहां तक fill है यह मतलब कि यह वाला length यह पूरी length जो होगी इसकी यह पूरी length होगी इससे इसका diameter कम होगा यानि कि दोनों के बीच में कुछ clearance होगा तो जो clearance होगा ना वही वर्क का जो thickness आएगा यहां पे जो पार्ट बंडा ग्रीन कलर का मुड़ के आ गया यह जो thickness होगा वह उसी clearance के बरावर होगा एक तरह से समझ लीजे तो जो भी clearance होगा उतनी thickness हमारे work material की आएगी यानिकी desired product की आएगी तो इस तरह से impact के थू हम लोगों ने क् इस work material को extrude कर लिया एक particular direction में हैं तो यह similar to किसके indirect extrusion के हैं क्योंकि हम force लगा रहे हैं downward direction में और हमारा material जा रहा है किदर upward direction में जो है इसका deformation हुआ दोनों की direction opposite हुई तो एक तरह से similar to indirect extrusion है तो यह है हमारा impact extrusion आगे बढ़ते हैं यह है lateral extrusion इसमें मैंने कुछ explanation नहीं किया है ज्यादा लिखा नहीं हुआ है इसमें lateral का मतलब आप समझ रहे हैं कि जिस axis में आप force लगाएंगे उसके 90 डिग्री पे किसी axis में आपका product output में आएगा तो यह green color का जो है यह आपका work material है यह आपका punch हो गया punch से आप force apply करेंगे force apply करेंगे यहां पे head eye opening देखिए यह red color की ज इसलिए इसको lateral extrusion बोल रहा है ठीक है तो यह कुछ extruded products के products का example है इस तरह के cross sectional areas को आप extrude कर सकते हैं इसमें यहां पे जैसे यह समझ में आ रहा है कुछ window का frame होगा यह door का frame होगा यह भी frame type का ही कुछ लग रहा है system यह सारे जो भी हैं आप इस तरह का dyes का shape इस तरह का आप दे सकते हैं और यह सारे products सा अा एकาย가 कर सकते हैं तो आप जो когда Rad स्वाइड या या हालो राडवी ही आप जो है एक्टूड कर सकते हे निए हालो सेक्शन बनाने के लिए실फ है जैसे में जो हो प्रड़्ध में आप जो एलग यह इन था vaag तो जो भी मैंटेरील का फ्लो होगा उस मैंडल के उपार से लिए करेंगे nochmal घंटेंड में लग दीता तो जो मैं डग करदेंगे कंटेंटर केधर इंटरे इन ऊनला पॉर्षिन हो एसलिए ल्लिए प्रोड़क्ट आयाएगा तो सड्या मैं आस अप कर सकते हैं और इन डायक्ट firefighters में ऐसमिक झालना वगा क्या सिखिस्स क्रेंगे यहां पर कि यह यहां की का ब्लाइव कर दिद्त सब्सद्रा गया है यह हो गई solid RAM हो गई अब आपका जो product निकलेगा वह कहां से flow करेगा इस जगे से यहां से और यहां से flow करेगा आपका बिलेट का portion तो आपको जो section मिलेगा वह कैसा मिलेगा hollow section मिलेगा तो इस तरह से आप indirect extrusion को indirect extrusion के through यह short notes बनाने के लिए आपके लिए profitable वीडियो है अब चाहिए तो इसको बार-बार देखके छोटे-मोटे notes बना सकते हैं अगर आपको अच्छा लगे तो like subscribe और share कर यह channel को thank you very much